इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते।
दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं Getlite Cream के बारे में। Getlite Cream एक त्वचा संबंधी दवा है जिसका उपयोग मुख्य रूप से मेलास्मा यानी त्वचा पर गहरे भूरे रंग के धब्बे के इलाज के लिए किया जाता है। ये आंखों के नीचे के स्कार और डार्क सर्कल को कम करने में भी मदद करता है। मेलाज्मा त्वचा की एक सामान्य समस्या है जिसके कारण आपकी त्वचा पर गहरे रंग के बदरंग पैच बन जाते हैं। ये पुरुषों की तुलना में महिलाओं में अधिक आम है। ये धब्बे ज़्यादातर माथे, ठोड़ी, नाक और गालों पर आते हैं। Getlite Cream कैसे काम करता है? Getlite Cream में तीन दवाइयाँ शामिल हैं। हाइड्रोक्विनोन ये त्वचा को गोरा करने वाला ब्लीचिंग एजेंट है। मोमेटासोन ये एक कॉर्टिकोस्टेरॉइड है और ट्रेटिनोइन ये विटामिन ए का एक रूप है। हाइड्रोक्विनोन त्वचा को गोरा करने वाले एजेंट है जो त्वचा के कालेपन के लिए जिम्मेदार मेलेनिन की मात्रा को कम करता है। मोमेंटासोन त्वचा की कोशिकाओं के अंदर से काम करता है और शरीर में कुछ रसायनों को रोकता है जो लालिमा, खुजली और सूजन का कारण होते हैं। ट्रेटिनोइन जल्दी से नई त्वचा बनने में मदद करता है और त्वचा की बाहरी परतों के प्राकृतिक एक्सफोलिएशन में मदद करता है। Getlite Cream केवल बाहरी उपयोग के लिए है। Getlite Cream का इस्तेमाल कैसे करें? रात में चेहरे को हल्के साबुन से धोएं और त्वचा को थपथपाकर सुखाएं। क्रीम की थोड़ी मात्रा अपनी उंगलियों पर लें और साफ और सूखे प्रभावित क्षेत्र पर लगाएं। इस क्रीम का इस्तेमाल ज़्यादातर रात में ही करने की सलाह दी जाती है। Getlite Cream को नाक, मुंह, आंख, कान या योनि के संपर्क में आने से बचाएं। कटे, खुले घाव या जली हुई त्वचा वाले हिस्से पर न लगाएं। अगर Getlite Cream गलती से इन जगहों पर लग जाए तो पानी से अच्छी तरह धो लें। खास टिप्स: क्रीम के इस्तेमाल के साथ ये भी ध्यान रखना चाहिए, जैसे सनस्क्रीन का इस्तेमाल करना और बाहर जाते वक्त सुरक्षात्मक कपड़े पहनना। शुरुआती सुधार केवल दो हफ्तों में देखा जा सकता है। आमतौर पर पूरा परिणाम नियमित इस्तेमाल के दो या तीन महीनों के बाद दिखाई देता है। आप इरिटेशन या एलर्जी का अनुभव करते हैं तो इसका इस्तेमाल बंद कर दें और अपने डॉक्टर से बात करें। बारह वर्ष से कम उम्र के बच्चों के लिए Getlite Cream का इस्तेमाल न करें। तो दोस्तों, ये थी Getlite Cream के बारे में जानकारी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।